तो इसको चेक करते हैं कैसा है और ये साथ में जो आपको डबा दिख रहा हुगा इसमें तमर है कभी भी आप सौधी के पास आएंगे या सौधी के पास हो नए हो आप आपको पता नहीं है तो आप इस वीडियो को पूरा देख सकते हैं आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी और कभी भी अगर आपका कपिल बोले गहवा बनाने के तो ऐसी बनाएं और जब बोले गहवा लेकर रखो इदर तो इदर लाकर रखना पड़ेगा आपको कपिल के पास तो खजूर भी रखना साथ में देख लिए आपके ये खजूर है हमारी वाव और ये हमारा गहवा है और ये इसमें हमारा गहवा फूल है इसमें डाल दिया ओके तो ये हमारा तैयार हो गया गहवा ठीक है याद रहे दोस्तों ये एक लिटर गाए ओके तो इसमें एक लिटर आया है अगर आपके पास दो है इसमें का तो दो लिटर पूरा आ जाएगा ओके तो ऐसे बनाते हैं गहवा आप देख सकते हो इसका यह कलर है तो पंद्रह से बीस मिनट पर गहवा रेडी हो जाता है ओके तो दोस्तों आज हम बात करेंगे गहवा कैसे बनाएं तो यह है दल्ला आइस को दल्ला बोलते हैं आइस में दो लिटर पानी डालें और उसको उबालने के लिए डाल दें आपके अब देख सकते हो इसका बोलते हैं छोटा दल्ला जिसमें हम गहवा डालेंगे तो सबसे पहले इसमें डालेंगे इलाइची हरी वाली जिसको अरबी में बोलते हैं हेल आप देख सकते हो हमारा पानी उबल चुका है अब देख सकते हो अब इसमें डालेंगे हम गहवा तो दो लिटर है यह तो इसमें हम डालेंगे अभी एक तो देख सकते हैं इसको बोलते हैं छोटा फिंजाल इससे भर के डालेंगे दो फिंजाल दो लीटर में गहवा तो यह हमारा गहवा हो चुका है याद रहे अगर एक लीटर पानी में डालना होगा एक लीटर पानी में बनाओगे तो एक फिंजाल छोटा गहवा ठीक है दोस्तों देखते रहेगा आपको पूरा वीडियो देखेगो तभी समझ में आएगा याद रहे दोस्तों गहवा डालने के बाद इसको 15 मिनट कम से कम उबालें और ज़्यादा ज़्यादा 20 मिनट तक उबालें क्योंकि जब तक ज़्यादा उबालेंगे नहीं इसको गहवा अच्छा बनेगा नहीं तो आप थोड़ा सबर करें अब हमारा गहवा हो गया है रेड़ी अब इसमें हम इसको गहवा को डालेंगे दोस्तों आप लोग देख सकते हो एक थोड़ी हलकी आज पर रख देंगे गरम होने के लिए क्योंकि ये दल्ला जो है पहले से बाहर था ठंडा था इसकी वज़े से इसको आज पर रखना पड़ता है तब ही गावा गरम बना रहा है अब इसको थोड़ा सा पकाएं दो मिनट अब हमारा गहवा बनके रेडिय हो गया है तैयार हो गया है अब चलिए चेक करते हैं कैसा बना है आप लोग वीडियो में बने रहिएगा वाव क्या कलर है तो इसको चेक करते हैं कैसा है और ये साथ में जो आपको डबा दिख रहा हुगा इसमें तमर है कभी भी आप सौदी के पास आएंगे या सौदी के पास हो नए हो आप पता नहीं है तो आप इस वीडियो को पूरा देख सकते हैं आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी और कभी भी अगर आपका कपिल बो हमारी वाव यह हमारा गहाह है और यह इसमें हमारा गहा फूल इसमें डाल दीए ओके तो यह हमारा कि तैयार हो गया गहा ठीक है याद रहे दोस्तों ये एक लीटर गया है कि इसमें एक लीटर अगर आपके पास दो है इसमें का तो दो लिटर पूरा आ जाएगा ओके तो ऐसे बनाते हैं गावा आप देख सकते हो इसका यह कलर है तो पनो अनओेके ट्प उए़ाओगगा गाव तो रुण हावटभब शेखगड़म्द, ओिअ Tanner, ट्रिक सत्रूओड़, बघग जोगजगगगगगगगगगगगगगगपद मावदछ ज़िवजगगपगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग